वीडियो के नीचे दाहिने तरफ सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और उसके दाहिने तरफ घंटी को दबा करके ऑल में क्लिक कर दीजिए। इससे इस चैनल में जो भी वीडियो डाले जाएंगे वो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिलेंगे। Welcome students to my YouTube channel AK's Math. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वेस्ट बंगाल बोर्ड के क्लास टेन के चैप्टर नंबर फाइव को, Ratio and Proportion, यानी तनासुब और मतनासुब या फिर अनुपात और समानुपात। तो students, Ratio and Proportion का जो चैप्टर था ये क्लास सेवन में भी आप पढ़ चुके होंगे। अ, मैं Ratio and Proportion का जो है बेसिक नॉलेज जो है मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो सबसे पहले तो Ratio, Ratio किसे कहते हैं? Ratio का मतलब ये है कंपैरिजन ऑफ टू नंबर्स और quantities of same type in terms of how many times और by division is called ratio. Ratio का मतलब होता है दो नंबरों या दो संख्याओं या फिर दो क्वांटिटीज ऑफ सेम टाइप, दो एक ही जैसे क्वांटिटीज यानी मिकदार या राशियों के उनका कंपेयर करना, कंपैरिजन करना यानी मुवाजना करना या तुलना करना। किस तरह से कंपेयर करना या तुलना करना या मुवाजना करना? In terms of how many times, कि उनमें से एक नंबर दूसरे नंबर से कितना गुना ज़्यादा बड़ा है या छोटा है, हाउ मेनी टाइम्स, ठीक है। या फिर वो क्वांटिटी या राशि या मिकदार वो दूसरे से कितना गुना ज़्यादा छोटा है या बड़ा है। तो इस तरह से दो नंबरों या दो क्वांटिटीज़ जो एक ही टाइप के हो, अगर हम उनको कंपेयर करते हैं, उनको हम मुवाजना करते हैं, तो उसे हम Ratio कहते हैं, ठीक है। और ये कंपेयर करना यानी कि कौन ज़्यादा बड़ा है कौन छोटा है, तो ये करना हमें किस तरह से करना पड़ेगा, बाय डिवीज़न, ये हमें तकसीम करके करना पड़ेगा, यानी भाग के ज़रिया करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसे हम Ratio कहते हैं। We denote ratio using symbol. इस तरह से हम Ratio को किस तरह से लिखते हैं, यानी समझाते हैं इस तरह के दो सिंबल से, जो कॉलन का सिंबल है। आप इसे पढ़े हुए भी होंगे पहले, इसे हम इज़ टू कहते हैं। ओके, तो उसके बाद अब मैं एग्जाम्पल लेकर आपको समझाता हूँ। यहाँ पे एक बात याद रखें, सेम टाइप का मतलब, सेम टाइप का मतलब होता है एक ही टाइप का होना चाहिए, यानी एक ही टाइप का मतलब जैसे हम वेट के साथ वेट का ही हम Ratio निकाल सकते हैं, उसी तरह लंबाई के साथ लंबाई का Ratio निकाल सकते हैं, उसी तरह से नंबर के साथ नंबर का, टाइम के साथ टाइम का Ratio इस तरह से हम निकाल सकते हैं, यानी सेम टाइप में हम निकाल सकते हैं Ratio. ऐसा नहीं हो सकता है कि हम वेट के साथ या वज़न के साथ हम लंबाई का Ratio निकालें, ऐसा नहीं होता है। या फिर हम टाइम के साथ हम लंबाई का Ratio निकालें, टाइम के साथ हम वेट का Ratio निकालें, तो उनके बीच Ratio नहीं हो सकता है। Ratio में हमेशा सेम टाइप का क्वांटिटीज़ या मिकदार या राशि होना चाहिए। ठीक है, अब हम एग्जाम्पल लेंगे तो हमें समझ में आएगा। तो एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल में मान लीजिए कि दो स्टूडेंट है, एक स्टूडेंट ए एक स्टूडेंट बी है। ठीक है, मान लीजिए 100 नंबर का मैथ का एग्ज़ाम हुआ, उसमें से स्टूडेंट ए ने 80 मार्क्स इसको मिला, ठीक है, और स्टूडेंट बी जो है इसको 20 मार्क्स मिला। ठीक है, दोनों का मार्क्स है, ये नंबर है दोनों का। तो अब हमें इन दोनों के मार्क्स का हमें कंपैरिजन करना है, यानी मुवाज़ना करना है, इन्हें तुलना करना है। तो हम किस तरह से कंपेयर करेंगे, यानी कि ए का मार्क्स और बी का मार्क्स में किसका ज़्यादा है किसका कम है। तो इसका कंपेयर करने का एक तरीका तो ये हो सकता है, आप कहेंगे कि हाँ इसका 80 मार्क्स है, इसका 20 मार्क्स है, तो इसका मार्क्स इससे ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है कंपेयर करेंगे तो, तो 80 से आप 20 को माइनस करेंगे, यानी 80 माइनस ट्वेंटी, तो ये कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। तो आप कहेंगे कि हाँ ए का मार्क्स बी से 60 मार्क्स ज़्यादा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमने यहाँ पे जो कंपेयर किया, यानी ए से बी का कंपेयर किया, वो हमने किस तरह से किया कि ए का मार्क्स 60 मार्क्स ज़्यादा है, किस तरह से हमने किया, यहाँ पे हमने सब्सट्रैक्ट किया, यानी घटाया, यहाँ पे घटा करके हमने यहाँ पे कंपेयर किया है। ठीक है, तो Ratio में ये घटा कर या वियोग करके या फिर सब्सट्रैक्ट करके ही नहीं किया जाता है, बल्कि हमें कंपेयर जो करना होता है वो करना होता है how many times में, यानी डिवीज़न करके, हमें तकसीम करके या भाग करके हमें करना होता है। तो हम किस तरह करेंगे, हमें करना होगा कि जैसे ए है, ए और ए का मार्क्स कितना? एट्टी मार्क्स है। और बी है, बी का मार्क्स कितना है? बी का मार्क्स है ट्वेंटी, ठीक है ना? तो एट्टी और ट्वेंटी को हम यहाँ पे डिवाइड कर लेंगे। डिवाइड करेंगे यानी डिवीज़न, डिवाइड करके देखेंगे कि किसका मार्क्स कितना ज़्यादा है। यहाँ से हम एट्टी और ट्वेंटी को यहाँ पे आप काटा काटी करें, कैंसिल करें, देखिए ज़ीरो ज़ीरो कट गया, दो एक कम दो, दो चौके आठ, तो ये कितना आ गया? फोर बाई वन। तो इस तरह से हमने ए और बी के डिवाइड करके दोनों का नंबर देखा, फोर बाई वन आया। तो यहाँ से हम कह सकते हैं ए का मार्क्स अगर फोर है तो बी का मार्क्स होगा वन, यानी ए का मार्क्स जो है बी से फोर टाइम्स ज़्यादा है, यानी चार गुना ज़्यादा है, क्योंकि एक चौके चार होता है, तो ए का मार्क्स बी के मार्क्स से चार गुना ज़्यादा है। तो इसी को कहा जाता है Ratio या फिर तनासुब या अनुपात कहा जाता है, फोर बाई वन। तो हम इस तरह इसी को हम क्या लिखते हैं, ए और बी का Ratio लिखते हैं, और उसको लिखा जाता है इस तरह से, फोर बाई वन को ही इसी तरह लिखा जाता है, फोर इज टू वन, ठीक है, इस तरह से लिखा जाता है, फोर इज टू वन, इसे इज़ टू कहा जाता है, ये आप जानते होंगे, फोर इज टू वन. और इसी चीज़ को जब हम बटा में लिखते हैं इस तरह से, फ्रैक्शन में लिखते हैं या भिन्न में लिखते हैं तो फोर बाई वन लिखते हैं। तो फोर इज टू वन जो होता है, इसे जब हम लिखेंगे बटा में तो ये इक्वल टू कितना हो जाएगा, फोर बाई वन, इस तरह से लिखा जाता है। ओके, इसके बाद ये जो है फोर इज टू वन है, यहाँ पर आपको पता होगा जब ये एक Ratio है फोर इज टू वन, अगर हम इसे इंग्लिश में लिखना चाहें तो फोर इज टू वन भी लिख सकते हैं। अगर हम इसे इस तरह से लिखेंगे मैथमेटिक्स में तो फोर इज टू वन इस तरह लिखाएगा। और इसको अगर हम फ्रैक्शन में लिखना चाहेंगे भिन्न में या कसर में तो फोर बाई वन होगा। और ये जो एक Ratio है, इस Ratio में ये जो है पहला वाला जो नंबर होता है, इस पहले वाले नंबर को हम कहते हैं एंटीसीडेंट। क्या कहते हैं? एंटीसीडेंट, ठीक है। ये दूसरा वाला जो नंबर होता है इसे कहते हैं हम कॉन्सिक्वेंट। ओके, उर्दू में इसे मुकद्दम कहते हैं, हिंदी में पूर्व पद। और ये जो दूसरा वाला नंबर है कॉन्सिक्वेंट, उर्दू में इसे मुताक़ब कहते हैं, हिंदी में इसे कहते हैं उत्तर पद या अंतिम पद कहा जाता है। ठीक है, एक और एग्जांपल लेते हैं।
मान लीजिए कि दो खिलाड़ी हैं, क्रिकेट खिलाड़ी, उसमें से पहले खिलाड़ी ने नब्बे रन बनाए, नाइन्टी रन्स बनाए, दूसरे खिलाड़ी ने ट्वेंटी रन्स बनाए, ठीक है, दोनों का रन है और इन दोनों का हमें Ratio निकालना है। तो किस तरह से हम Ratio निकालेंगे, इसका Ratio बिल्कुल इजी है, आप एक बार बस रिवाइज कर रहे हैं। तो ये Ratio कितना हो जाएगा, इनका Ratio होगा ninety is to twenty, okay, ninety is to twenty. और Ratio में हम क्या करते हैं कि Ratio में हम जो इसको सबसे लोएस्ट फॉर्म में जो होता है, यानी इसकी सबसे छोटी शक्ल या फिर इसका जो सबसे सरल रूप होता है उसमें हम इसे लिखते हैं। तो नाइन्टी इस टू ट्वेंटी को हम इसे काट कर कैंसिल करके छोटा कर लेते हैं। तो कितना से होगा, देखिए नाइन्टी ट्वेंटी ये दस के पाड़ा से कटेगा, दस से काट लें, दस नवा नब्बे होगा, ये दस दूना बीस होगा, नाइन इज टू टू होगा। इसके बाद और नहीं कटेगा दोनों एक ही पाड़ा से, तो ये हो जाएगा इनका Ratio, ठीक है ना। नाइन्टी और ट्वेंटी का Ratio हो जाएगा नाइन इज टू टू. यहाँ पर बत, आप बताएं कि यहाँ पे एंटीसीडेंट क्या होगा, कॉन्सिक्वेंट क्या होगा। एंटीसीडेंट होगा नाइन पहला वाला नंबर, और कॉन्सिक्वेंट होगा टू दूसरा वाला नंबर, ओके। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, चले एग्जांपल मान लीजिए तीन नंबर हैं, ट्वेंटी है, फोर्टी है और सिक्सटी है। इनका Ratio क्या होगा, आप कहेंगे तीन नंबर का Ratio, तो तीन नंबर का भी Ratio होता है। The actually में जो है हम कंपेयर करने के वक्त तो हम जो है दो दो नंबर यूज़ करते हैं। जब Ratio हम ले तो हम तीन नंबर का भी Ratio, चार नंबर, पाँच नंबर का भी Ratio हम ले सकते हैं। तो इनका अगर हम Ratio लेंगे तो कितना होगा, twenty is to forty is to sixty होगा, ये Ratio हो जाएगा। अब ये तीनों नंबर का जब Ratio होगा तो इसको हम इसके सबसे लोएस्ट फॉर्म में, सबसे सिंपल फॉर्म में लिखेंगे, यानी सबसे छोटी शक्ल में या फिर कह ले कि सबसे सरल रूप में। तो फिर क्या होगा, ये ट्वेंटी, फोर्टी और सिक्सटी को आप एक ही पाड़ा से काटिए, कैंसिल कर लीजिए। तो ये कौन से पाड़ा से कटेगा, सबसे पहले देखिए सबके लास्ट में ज़ीरो, दस से काट ले, दस दूना बीस, दस चौके चालीस, दस छः के साठ। इसका दो के पाड़ा से काट ले, दो एक कम दो, दो दूना चार, दो तिया छः। ये तीनों एक ही पाड़ा से काटना है आपको, एक ही टेबल से काटना है। इसके बाद one is to two is to three. इसके बाद ये तीनों एक ही पाड़ा से या एक ही टेबल से नहीं कटेगा तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। यानी इसका Ratio ट्वेंटी, फोर्टी और सिक्सटी का Ratio कितना हो जाएगा, one is to two is to three. Okay, समझ में आएगा। ये जस्ट बेसिक नॉलेज था पहले का। इसके बाद मैं स्टूडेंट यहाँ पर एक नोट आपको बता दूँ, पॉइंट जो हम यहाँ पे हमने देखा था कि जो Ratio था फोर इज टू वन, इसको हमने यहाँ पे फोर बाय वन भी लिखा था, ठीक है। तो फोर इज टू वन को फोर बाय वन भी हम लिख सकते हैं, यानी ये Ratio के फॉर्म में, Ratio के शक्ल में, और ये हो गया उसका फ्रैक्शन के फॉर्म में, यानी भिन्न के या कसर के रूप में, ठीक है? तो इसी तरह से किसी भी Ratio को जो है हम उसको एक फ्रैक्शन में भी लिख सकते हैं। तो इसी तरह से अगर हमारे पास एक Ratio A to be हो तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? ए बटा बी भी लिख सकते हैं। ये जो पहला वाला ये ऊपर रहेगा बटा ये दूसरा वाला नीचे रहेगा, ठीक है? तो ये Ratio के फॉर्म में हुआ, ये उसका फ्रैक्शन वाला फॉर्म हो गया, भिन्न वाला या कसर वाला फॉर्म हो गया, ये आप याद रखिए। और इसका उल्टा ये भी याद रखिए, ए बटा बी अगर है तो इसको हम ए टू बी भी लिख सकते हैं। इस तरफ से ऐसा लिख सकते हैं, इस तरफ से ऐसा लिख सकते हैं, ओके। इसके बाद स्टूडेंट्स आप एक पॉइंट नोट करें कि for a ratio both the quantities must be in same unit. जब भी हम Ratio निकालते हैं यानी तनासुब या फिर अनुपात निकालते हैं तो उसमें जो हमारे पास दो क्वांटिटी होता है यानी दो मिकदार या राशि होता है, तो उन दोनों क्वांटिटीज़ का सेम यूनिट में यानी सेम इकाई में होना ये ज़रूरी होता है, ठीक है? तभी जाकर हम Ratio निकाल सकते हैं। अगर दोनों क्वांटिटीज़ का सेम इकाई नहीं है, सेम यूनिट नहीं है, तो हमें उन दोनों क्वांटिटी को सेम यूनिट में चेंज कर लेना पड़ता है, कन्वर्ट कर लेना पड़ता है, तब जाकर हम उनका Ratio निकाल सकते हैं, ठीक है? तो जैसे कि एग्जांपल लेते हैं तो आपको समझ में आएगा। जैसे एग्जांपल अगर हम ले कि अगर हमें कहा गया कि Ratio निकाले दो मीटर का एंड 80 सेंटीमीटर का, ठीक है? दो मीटर और 80 सेंटीमीटर का हमें Ratio निकालना है। तो देखिए ये दोनों, ये भी लंबाई है दो मीटर और ये भी 80 सेंटीमीटर, ये भी लंबाई है, तो सेम टाइप तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे आप देख ले दोनों का यूनिट सेम नहीं है। इसका जो यूनिट है, इकाई है, वो मीटर है और इसका जो यूनिट है वो सेंटीमीटर है, तो दोनों का सेम नहीं है। तो जब ऐसा सेम नहीं होगा यूनिट तो हमें Ratio निकालने के लिए पहले इन दोनों के यूनिट को सेम करना पड़ेगा, या तो दोनों को सेंटीमीटर बनाना पड़ेगा या फिर दोनों को मीटर बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही हम Ratio निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, Ratio निकालना है तो हम दोनों का यूनिट को सेम कर लेंगे। अब कौन सा इजी होगा, तो इजी बेहतर ये होगा कि हम मीटर को सेंटीमीटर बना लें, तो ठीक है। तो दो मीटर मतलब कितना सेंटीमीटर, एक मीटर माने होता है 100 सेंटीमीटर, तो दो मीटर मतलब हो जाएगा 200 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हो जाएगा 200 सेंटीमीटर एंड ये हो जाएगा 80 सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब 200 सेंटीमीटर और 80 सेंटीमीटर दोनों का सेंटीमीटर हो गया, दोनों का यूनिट सेम हो गया। इसके बाद आप इसका आप Ratio निकाल दें, तो इसका अब Ratio कितना हो जाएगा, 200 is to एट्टी, ठीक है ना। इसके बाद इसका आप Ratio निकाले, दस के पाड़ा से काट ले तो ये ट्वेंटी हो जाएगा, एक एक ज़ीरो कट जाएगा और इधर एट हो जाएगा। उसके बाद आप चार के पाड़ा से काट दें, इजी जल्दी कट जाएगा, चार पच्चा बीस, चार दूना आठ, फाइव इज़ टू टू। अब दोनों एक ही पाड़ा से नहीं कटेगा, तो फाइव इज़ टू टू ये हो गया Ratio टू मीटर और एट्टी सेंटीमीटर का, ये हो गया आंसर। ओके, तो आपको समझ में आया होगा कि जब भी हमें Ratio निकालना है दो क्वांटिटी का या दो राशि या दो मिकदार का, तो हमें उनका दोनों का यूनिट सेम होना चाहिए, ठीक है। ओके, और इस तरह का हम आ, आगे जो है जो एक्सरसाइज हम बनाएंगे, एक्सरसाइज में भी हम इस तरह का देखेंगे। इसके बाद स्टूडेंट्स हम आते हैं टाइप्स ऑफ Ratio में, यानी तनासुब की किस्में या अनुपात के प्रकार। जो क्लास टेन में है, मैं एक एक करके आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आते हैं Ratio ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी, इसे उर्दू में तनासुब कुबरा और हिंदी में गुरु अनुपात कहते हैं। ये किसे कहते हैं? ये वो Ratio होता है जिसमें एंटीसीडेंट जो होता है वो कॉन्सिक्वेंट से बड़ा होता है। जो पहला वाला नंबर होता है वो दूसरे वाले नंबर से बड़ा होता है। बहुत ही आसान है, एग्जाम्पल लेंगे तो बिल्कुल आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल लेते हैं जैसे फाइव इज टू थ्री, ठीक है। एंटीसीडेंट इसमें कितना है? फाइव है। कॉन्सिक्वेंट कितना है? थ्री है, ठीक है। तो ये जो पहला वाला नंबर दूसरे वाले नंबर से बड़ा होता है, ठीक है। तो इस तरह के Ratio को हम कहते हैं Ratio ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी, तनासुब कुबरा या गुरु अनुपात, ठीक है। इस तरह दूसरा एग्जांपल ले लें, सेवन इज टू फोर. बस बिल्कुल आसान है, पहला वाला नंबर बड़ा लेना है, दूसरा वाला नंबर छोटा लेना है, ठीक है, वगैरह वगैरह इस तरह से। और इसमें एक बात याद रख ले, ये जैसे जो मैंने Ratio लिखा five is to three, seven is to four, अगर हम इसे फ्रैक्शन में लिखेंगे तो कितना होगा, फाइव इज टू थ्री का फ्रैक्शन कितना हो जाएगा, फाइव बाई थ्री होगा, पहला वाला ऊपर दूसरा वाला नीचे, ठीक है। इसी तरह से अगर हम इसको लिखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सेवन बाई फोर हो जाएगा। तो ये सेवन बाई फोर और ये फाइव बाई थ्री, तो इनमें से हर एक जो है ये एक से बड़ा होगा। ये जो फ्रैक्शन है या भिन्न है या कसर है, फाइव बाई थ्री या सेवन बाई फोर, ये एक से बड़ा होगा। क्यों होगा? क्योंकि ऊपर वाला नंबर जो है ये बड़ा है और नीचे वाला नंबर छोटा है। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये एक से बड़ा नंबर आएगा। इसी तरह सेवन बाई फोर है, ऊपर में सेवन बड़ा है, नीचे फोर है, ये छोटा है। इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो ये नंबर एक से बड़ा होगा, ठीक है। तो ये दोनों ही जो है ये एक से बड़ा होगा, ग्रेटर देन वन। तो Ratio ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी जो होता है, इसको अगर हम जब फ्रैक्शन में लिखेंगे तो ये एक से बड़ा होगा। ओके, नेक्स्ट आते हैं Ratio of lesser inequality, तनासुब सुगरा या लघु अनुपात। किसे कहते हैं Ratio of lesser inequality? जिस Ratio में एंटीसीडेंट जो है ये कॉन्सिक्वेंट से छोटा होता है, यानी जो इसका पहला वाला नंबर होता है वो छोटा होता है, दूसरा वाला नंबर बड़ा होता है। ठीक है, एग्जाम्पल लेंगे, बिल्कुल आसान है। बस आप जैसे यहाँ पे फाइव इज टू थ्री था, इसको जस्ट आप पलट दें, थ्री इज टू फाइव लिख दें, तो पहला वाला नंबर एंटीसीडेंट ये थ्री और दूसरा वाला नंबर कॉन्सिक्वेंट ये फाइव, ये बड़ा है, ये पहला वाला छोटा है। तो इस तरह के Ratio को हम कहेंगे Ratio of lesser inequality. इस तरह इसको भी अगर हम चेंज कर लें, इसको आगे पीछे कर लें, फोर इज टू सेवन हो जाएगा, ये भी हो जाएगा Ratio of lesser inequality. तो इसमें थ्री इज टू फाइव, इसमें जो पहला वाला है पूर्व पद ये उत्तर पद से छोटा है, या फिर मुकद्दम जो है ये मुताकब से छोटा है। ठीक है, तो इस समझ में आया होगा आपको। इस तरह आप कई एग्जाम्पल बना सकते हैं, ईटीसी वगैरह वगैरह एटसेट्रा। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं Ratio of equality, यानी मसावी अनुप मसावी तनासुब या सामान्य अनुपात। तो Ratio of equality किसे कहते हैं? ऐसे Ratio को कहते हैं इसमें एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट ये दोनों जो है ये सेम होता है, बराबर होता है, इक्वल होता है। ठीक है, एग्जाम्पल लेंगे, बिल्कुल आसान है। जैसे आप लिख लें one is to one, three is to three, इस तरह से। इसमें आप देखिए एंटीसीडेंट वन है, कॉन्सिक्वेंट भी वन है, दोनों सेम है, दोनों इक्वल है। इसी तरह यहाँ भी देखें दोनों इक्वल है, थ्री इज टू थ्री है। इसी तरह से कोई सा इसको अगर हम कैंसिल करेंगे तो ये एक्चुअली में वन इज टू वन ही आएगा, क्योंकि तीन तीन के तीन तीन से हम कैंसिल कर देंगे तो ये हो जाएगा कितना, वन इज टू वन हो जाएगा। लेकिन आप इस तरह से भी रहे तो इसमें भी हम कहेंगे Ratio of equality, मसावी तनासुब या सामान्य अनुपात। ठीक है, इस तरह और भी ले सकते हैं, मैंने फ़िलहाल दो एग्जाम्पल लिया है, आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अच्छा यहाँ पर मैंने Ratio of lesser inequality जो लिखा, जिस तरह से Ratio of greater inequality ये इसका जब हम फ्रैक्शन में लिखते तो ये एक से बड़ा होता है। इसी तरह Ratio of lesser inequality जो है Ratio of lesser inequality है, इसको जब हम फ्रैक्शन में लिखेंगे तो ये इसका जो वैल्यू होगा वो एक से छोटा होगा, ठीक है? जैसे थ्री इज टू फाइव है, इसको जब हम फ्रैक्शन में लिखेंगे, कसर में या भिन्न में लिखेंगे तो ये कितना होगा? थ्री बाई फाइव, पहले तीन ऊपर में और फाइव नीचे में, ठीक है? इसी तरह से इसको जब लिखेंगे तो ये कितना होगा? फोर बाई सेवन होगा। तो यहाँ ऊपर में छोटा नंबर है, नीचे में बड़ा नंबर है, यहाँ भी ऊपर में छोटा नंबर, नीचे में बड़ा नंबर। तो इसको जब हम डिवाइड करते हैं तो इसका वैल्यू हमें एक से कम मिलेगा, एक से छोटा मिलेगा, ठीक है? तो Ratio ऑफ लेसर इनइक्वालिटी का जो फ्रैक्शन में लिखते हैं तो इसका वैल्यू एक से छोटा होता है। और Ratio ऑफ इक्वालिटी जो होता है इसमें एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट दोनों सेम होता है। तो इसको जब हम फ्रैक्शन में लिखेंगे तो इसका वैल्यू हमें वन मिलेगा, क्योंकि ये इसको जब फ्रैक्शन में लिखेंगे तो ये कितना होगा? वन बाई वन होगा। इसी तरह ये कितना हो जाएगा? थ्री बाई थ्री। तो थ्री बाई थ्री कैंसिल होकर के इसका दोनों का वैल्यू जो है ये वन ही आएगा। अब कैंसिल करेंगे तो ये वन हो जाएगा, ये भी वन बाई वन मतलब वन, ठीक है। तो Ratio ऑफ इक्वलिटी ये वन होता है, ओके। इसके बाद टाइप फोर है इनवर्स Ratio, माकूस तनासुब या विलोम अनुपात। तो इनवर्स Ratio किसे कहते हैं? मान लीजिए हमारे पास एक Ratio दिया हुआ है और हमने उसके एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट को अगर हम चेंज कर दे, इंटरचेंज कर दे, एंटीसीडेंट को कॉन्सिक्वेंट लिख दे और कॉन्सिक्वेंट को एंटीसीडेंट लिख दे, यानी पूर्व पद को हम उत्तर पद लिख दे, उत्तर पद को पूर्व पद लिख दे, यानी नंबरों को आगे पीछे कर दें तो वो उसका इनवर्स Ratio बन जाता है, ठीक है। एक एग्जांपल लेते हैं। एग्जाम्पल जैसे inverse ratio of three is to five, three is to five का इन्वर्स कितना होगा? तो यहाँ पर जस्ट आपको थ्री और फाइव को इंटरचेंज कर देना है, तो ये वो हो जाएगा इसका इन्वर्स Ratio. तो इसका inverse ratio of three is to five होगा, यानी थ्री इज टू फाइव का माकूस तनासुब या विलोम अनुपात जो होगा वो होगा five is to three. Antecedent three है, उसको हमने कॉन्सिक्वेंट बना दिया इस तरफ, और जो कॉन्सिक्वेंट है उसको हमने एंटीसीडेंट बना दिया, पहले लिख दिया, तो ये हो जाएगा इसका इन्वर्स। तो थ्री इज टू फाइव का इन्वर्स Ratio क्या होगा? फाइव इज टू थ्री. इसी तरह फाइव इज टू थ्री का इन्वर्स कितना होगा? थ्री इज टू फाइव होगा, ठीक है। आप खुद भी एक बता सकते हैं, जैसे मैंने लिया दूसरा example two is to three, तो इसका इन्वर्स कितना होगा? इसका इन्वर्स कितना होगा? Three is to two, okay. तो समझ में आ गया होगा आपको इन्वर्स Ratio या माकूस तनासुब या फिर विलोम अनुपात, ये सब क्लास सेवन में ऑलरेडी आपने देखा भी होगा, ठीक है। नेक्स्ट है मिक्स्ड या फिर कंपाउंड Ratio यानी मुरक्कब तनासुब।
या मिश्र या यौगिक या जटिल अनुपात। तो मिक्स्ड या कंपाउंड Ratio किसे कहते हैं? जब हमारे पास दो या दो से ज़्यादा Ratio दिया हुआ होता है तो हम उन दो या दो से ज़्यादा दिए हुए Ratio के सभी एंटीसीडेंट को इंटू करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और उन Ratio के कॉन्सिक्वेंट को मल्टीप्लाई करेंगे और फिर उन दोनों का जब हम Ratio लेंगे तो उस Ratio को हम कहते हैं मिक्स्ड या कंपाउंड Ratio. ठीक है, तो एक एग्जांपल लेंगे तो क्लियर हो जाएगा। एग्जांपल जैसे compound ratio of A is to B, मान लीजिए हमारे पास एक तनासुब या अनुपात ए is to be दिया हुआ है, एक Ratio, एंड और दूसरा Ratio दिया हुआ है सी is to D. ठीक है, सी is to D दूसरा Ratio दिया हुआ है। तो इन दोनों Ratio का हमें कंपाउंड Ratio या मिक्स्ड Ratio हमें मालूम करना है। ठीक है, तो इसका कंपाउंड या मिक्स Ratio जो होगा वो होगा कि इसका जो एंटीसीडेंट ए है और इसका एंटीसीडेंट सी है, ए और सी को इंटू करेंगे तो ए सी को इंटू करके कितना होगा, ए सी हो जाएगा। इंटू करेंगे तो ए सी हो जाएगा, बीच में इंटू है। और इन दोनों के कॉन्सिक्वेंट को हम इंटू करेंगे, यानी मुताकब को या फिर उत्तर पद को। तो इसका कॉन्सिक्वेंट बी है, इसका कॉन्सिक्वेंट डी है। बी और डी को इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा बी डी। ठीक है, तो दोनों के कॉन्सिक्वेंट को इंटू करें, ए सी हो गया। दोनों के आ, दोनों के एंटीसीडेंट को इंटू किए, ए सी हो गया। दोनों के कॉन्सिक्वेंट को इंटू किए, बी डी हो गया। तो अब इन दोनों का जब हम Ratio लेंगे तो इन दोनों का Ratio होगा, बीच में Ratio देंगे A C is to B D. तो ये जो नया Ratio आया, ये Ratio हुआ कंपाउंड Ratio या मिक्स Ratio इन दोनों Ratio का। ठीक है, तो बिल्कुल आसान है, आप इस तरह से भी बिल्कुल आसानी से याद रख सकेंगे कि जब भी हमें इसे दो Ratio दिया हुआ है तो इसका पहला वाला नंबर इसका पहला वाला नंबर इंटू कर ले, फिर इस टू दे, इसका दूसरा वाला नंबर इसका दूसरा वाला नंबर इंटू कर ले, तो ये हो जाएगा जो नया Ratio आएगा, ये हो जाएगा कंपाउंड या मिक्स Ratio या मुरक्कब तनासुब या फिर मिश्र तनासुब। ठीक है, अगर मान लीजिए हमारे पास दो से ज़्यादा तीन Ratio अगर दिया हुआ है, फॉर एग्जांपल एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए इसी तरह से एक और एग्जांपल कंपाउंड Ratio हमारे पास दिया हुआ A is to B comma एक और Ratio दिया हुआ C is to D comma एक और Ratio दिया हुआ ई इज़ टू एफ, तीन Ratio दिया हुआ है। तो इसका जो होगा कंपाउंड Ratio वो क्या होगा, तो हमें बस इसी तरह करना है, तीनों के एंटीसीडेंट को इंटू कर दे, ए इसका पहला वाला ए, इसका पहला वाला सी, इसका पहला वाला ई, इन तीनों को इंटू करेंगे क्या हो जाएगा ए सी ई, फिर इस टू लगा दे, उसके बाद इन तीनों के सेकंड वाले नंबर को इंटू कर दे, बी डी और यहाँ पे सेकंड वाला एफ, बी डी एफ।
तो ये हो जाएगा A C E is to B D F ये जो नया वाला Ratio आया, ये Ratio इन तीनों Ratio का मिक्स या कंपाउंड Ratio होगा। ओके, समझ में आया होगा आपको।